हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर सा ब्यूटीफुल सा Haircut लाई हूँ जो आप खुद भी कर सकते हो। मैं बताऊंगी आप कैसे कर सकते हो। अभी तो मैं इनका खुद कर रही हूँ, आप देख सकते हो इनके बाल पतले हैं लेकिन थोड़े से लंबे हैं, तो इनको छोटा भी नहीं कराना है, तो इसी में हम करेंगे। तो कैसे करते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बालों को अच्छे से सुलझा लेंगे और सुलझाने के बाद कोई भी गांठ नहीं रहना चाहिए, वाटर स्प्रे कर लेंगे। अब हम ईयर टू ईयर यानी कि इधर से कान के आगे से बालों को लेंगे और इधर के भी कान के बालों को आगे लेंगे, बिल्कुल इक्वल लेंगे, है ना। तो इक्वल लेकर हम सारे इतने जितने आगे के बाल हैं इनको हम आगे ले आएंगे। आगे ला करके अब हम सिर्फ थोड़े से बाल जो टेम्पल एरिया के बाल होते हैं ना वो लेंगे और उनको नीचे तक लाएंगे। और ये आप सेल्फ भी कर सकते हो। अब इसमें हम कैसे मेजर करेंगे, इसमें कटिंग करने के लिए हम ना जो चिन होती है ना नीचे से, उससे हम चार अंगुल तक, चार से छः अंगुल तक हम नीचे से हम कट लगाएंगे। उसके बाद ये आपको एक गाइडलाइन मिल जाएगी, ठीक है। तो कटिंग करने से पहले चलिए मैं आज आपको अपनी skincare दिखाती हूँ।
फ्रेंड्स, skincare के लिए मैंने आज लिया है Mamaearth का एक्वा ग्लो facewash और Mamaearth का aqua glow face moisturising lotion. Mamaearth के प्रोडक्ट गाइस काफ़ी अच्छे होते हैं, एक तो नेचुरल होते हैं, इंडियन प्रोडक्ट हैं, आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। साथ में इनमें कोई हार्श केमिकल नहीं होता है, पैराबिन एंड सल्फेट फ्री होते हैं, डर्माटोलॉजिकली टेस्टेड होते हैं, ऑल टाइप की स्किन को सूट करते हैं। तो सबसे पहले मैं लूँगी इनका Mamaearth का aqua glow face wash with Himalayan thermal water and hyaluronic acid के साथ है। फॉर इंस्टेंट हाइड्रेट करता है आपकी स्किन को। Mamaearth के प्रोडक्ट काफ़ी अच्छे होते हैं। इनका जो इसमें जो facewash में है, इसका ये ब्रश आप देख सकते हो, मतलब बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट वाला इनका ब्रश है। इसकी जो कंसिस्टेंसी है आप इस तरह से देख सकते हो, नेचुरल है तो इसमें कोई केमिकल नहीं है, तो इसमें कोई भी कलर भी आपको नहीं मिलेगा। इस facewash की बात करूँ तो इसकी सेल्फ लाइफ दो साल की है। इसके रेट की बात करूँ तो थ्री नाइन नाइन का है। इस facewash में आपको हिमालयन टर्मल वाटर के तो बेनिफिट मिलेंगे, साथ में आपको ग्लिसरीन, एलोवेरा एक्सट्रैक्ट और नीम लीफ एक्सट्रैक्ट और जाने काफ़ी सारे ऐसे इंग्रेडिएंट्स, हर्बल इंग्रेडिएंट्स मिलेंगे जो आपकी स्किन को हाइड्रेट करते हैं, स्किन को क्लीन करते हैं, डीपली क्लीन करते हैं। इससे इसका जो ब्रश ही ज़्यादा सॉफ्ट वाला है, सिलिकॉन बेस पे है, तो ना जब आप ब्रश से आप इस तरह से राउंड राउंड से जब मसाज सी टाइप की करते हो ना फेस पे, क्योंकि facewash से आप जब तक हल्के से मसाज नहीं करोगे आपका फेस डीपली क्लीन नहीं होगा। तो इसमें तो ब्रश है, तो जब आप इससे हल्के हल्के से मसाज टाइप की करते हो तो आप देखोगे आपके ब्लैक एंड वाइट हेड्स भी निकल जाएंगे, स्किन डेड स्किन भी निकल जाएगी। और मैंने उसके बाद अपने फेस को क्लीन कर लिया है पानी से और आप देख सकते हो मेरी स्किन बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और क्लीन हो गई। अच्छा, Mamaearth ने हाइजीन को ध्यान में रखते हुए इसके साथ आपको कैप भी दी है। आप इसको क्लीन कर लो ब्रश को, और उसके बाद आप ये कैप लगा दो तो आपका ब्रश भी सेफ है।
अब मैं ये यूज़ कर रही हूँ Mamaearth का aqua glow face moisturising lotion, जो कि विद हिमालयन टर्मिनल वाटर और हाइलुरोनिक एसिड के साथ है। इसमें आपको ब्लैक ओट्स और सोयाबीन एक्सट्रैक्ट और साथ में कैस्टर ऑयल और भी काफ़ी सारे हर्ब्स के आपको बेनिफिट मिलते हैं। नॉन स्टिकी फार्मूले के साथ है। Mamaearth ने अभी अपना ऑफिशियल ऐप लॉन्च किया है और अगर आप इनकी जो है ऐप से वेबसाइट से लेते हो तो आप मेरा कूपन कोड यूज़ करते हो jaitly 2021, जो आपको स्क्रीन में दिख रहा है, तो आपको 20% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। ये जो मेरा कूपन कोड है ये सिर्फ आप इनकी वेबसाइट से लेते हो तभी आप इसका यूज़ कर सकते हो। वैसे आप इनके प्रोडक्ट जो है Amazon, Nykaa और Purplle से भी ले सकते हो। सबका परचेज लिंक आपको लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
हंड्रेड एम एल आपको क्वांटिटी मिल रही है। इनका जो मॉइस्चराइजिंग लोशन है ये आपकी स्किन को 72 our hydrate रखता है। वेगन प्रोडक्ट है तो ज़रूर ट्राई करना चाहिए। सबका परचेज लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब हम अपनी कटिंग की तरफ चलते हैं।
वो कटिंग के लिए मैंने बीच से जो है एक कट लगा लिया था। अब मैं क्या करूँगी, उधर साइड से थोड़ा सा बाल लूँगी और उसी में मिक्स कर दूँगी। बीच में मैंने क्या क्या है, पार्टिंग कर दी है और जो सबसे छोटा दिख रहा है ना उससे हम तिरछा करके मिला देंगे। बहुत ही सिंपल है, ये आप खुद भी कर सकते हो और आप सामने मिरर रख के कर सकते हो, ठीक है। और उसके बाद हम फिर पीछे से एक और लेयर लेंगे और लेयर लेने के बाद फिर हम इसी में मिक्स करेंगे। सारी कटिंग आपको आगे से करनी है तो आप आसानी से ये इस कटिंग को कर सकते हैं। फिर हम थोड़ी सी लेयर लेंगे और उसको आगे लाएंगे और फेस को बिल्कुल सीधा रखेंगे, फेस को हिलाएंगे बिल्कुल भी नहीं। अगर आपने हिलाया फेस को तो आपका कट ख़राब हो जाएगा। फिर मैं उसी जो सबसे जो छोटा कट होता है उससे मिलाते हुए हम नीचे की तरफ ले आएंगे। बस सीधा सा फंडा है, आप देखोगे आपकी कटिंग बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। और फिर हम नोचिंग कर देंगे। नोचिंग करने से एक लुक अच्छा आता है, बालों में वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छी आ जाती है। आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा कट हो गया है। बाल इनके बहुत ही लाइट है। अब मैं क्या करूँगी, जो बैक से बालों को पूरा डिवाइड कर दूंगी, क्योंकि थोड़ा कट गया है, हल्का ही है, तो मैं अब सारा ही आगे की तरफ ले आ रही हूँ एक साइड का, है ना। अभी हम एक ही साइड की कट कर रहे हैं और इनको पूरा आगे लाने के बाद अब जो देखिए मैं जो है इस तरह से आगे ला रही हूँ। और इसको आप कान के ऊपर ही रखो तो ज़्यादा बेटर है, कान के ऊपर से, और पूरा हम आगे लाने के बाद पूरा तिरछा कर देंगे। अब देखिए इनका बाल कितना लाइट है, हाथ में कुछ आया ही नहीं है, लेकिन इसी में काफ़ी अच्छी कटिंग आप कर सकते हो। बालों, अगर किसी के बाल लाइट हैं तो आप कटिंग कर सकते हो, ज़रूरी नहीं होता है। मैंने कई बार कहा है कि स्टेप कटिंग ही हर कोई कराता है, लेयर्स भी कराते हैं और भी काफ़ी सारे कट हैं जो कराते हैं। और इधर का आप देख सकते हो काफ़ी खूबसूरत आ गया है। अब हम इधर का करेंगे। बीच की हमने मांग निकाल दी थी ना, पार्टिंग कर दी थी, तो आधे बाल मैंने इधर डिवाइड कर दिए थे, आधे इधर कर दिए थे। अब हम इधर से भी एक लेयर लेंगे और उसको आगे लाएंगे और आगे लाने के बाद जो सबसे छोटा बाल दिखेगा ना, उसी से मिलाते हुए हम तिरछा कट कर देंगे। ये देखिए सिंपल है, बहुत इजी है, बहुत खूबसूरत लगता है। और इस जो Haircut है इसमें आपको ज़्यादा मतलब केयर की ज़रूरत नहीं है कि रोलर्स लगा रहे हैं या ड्रायर सेटिंग कर रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप बस कंघी करके नॉर्मल जो पैडल ब्रश आता है, पैडल ब्रश से इस तरह का जो कट होता है उससे अगर आप पैडल ब्रश से करते हो तो बाल स्ट्रेट भी रहता है और बहुत अच्छा लुक भी आ जाता है। तो अगर आप ये Haircut करवा रहे हो या खुद कर रहे हो तो आप एक पैडल ब्रश ज़रूर ले लेना, उससे आपका जो कट है वो बहुत ही सुंदर मतलब लुक आ जाता है। कट कह रही हूँ सॉरी, लुक आ जाता है अगर आप उससे कॉम करते रहते हो। अब मैं सारे बाल ले लूँगी, बस दो ही बार मैंने लेयर ली है, दो या तीन बार, उसके बाद सारे ही बाल ले, ले रही हूँ क्योंकि बाल कम हैं। तो अगर किसी के ज़्यादा घने होते हैं तो आपको बार बार लेयर लेनी पड़ती है थोड़ी थोड़ी, क्योंकि थोड़ी थोड़ी लेयर लोगे ना तभी तो आप कर पाओगे। तो बस अब मैंने पूरा ले लिया है और इसके बाद ये मैंने कट कर दिया है और ये देखिए है ना, तो बस सिंपल सा कट हो गया। अब इसमें आप चाहो तो ड्रायर लगा लो, चाहे तो आप ऐसे भी अच्छे लगते हैं। तो देखो मैं पैडल ब्रश से ही इसको सेट कर दे रही हूँ इस तरह से, और ये काफ़ी खूबसूरत सा आ जाएगा इसका लुक। तो यही होता है पैडल ब्रश। अगर आपको नहीं पता तो आप इस तरह से पैडल ब्रश मंगा सकते हो। तो ये इनका फाइनल Haircut हो गया है। आपको कैसा लगा अपने कमेंट्स के द्वारा ज़रूर बताएगा। Mamaearth के प्रोडक्ट के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा और मंगा सकते हैं। तो ये है मेरी फाइनल Haircut, कैसी लगी अपने कमेंट्स के द्वारा ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you, take care, अपना ध्यान रखिएगा और अपने घर वालों का भी। और हाँ, अगर अभी तक आपने मुझको इंस्टा पे फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ मुझको इंस्टा पे फॉलो कर लो। इंस्टा की आईडी मेरी ये है। Thank you for watching, love you, bye bye, take.